Good morning everyone, this is Arab Kansal and स्वागत है आपका daily news analysis for beginners series के आज के सेशन में। इस सीरीज में हम Economic Times की हर न्यूज़ को with concepts, past story and in depth explanation cover करते हैं। तो ये सीरीज बिगनर्स के लिए बिल्कुल एप्ट है जो अपनी newspaper रीडिंग हैबिट को बिल्ड कर रहे हैं और एज अ newspaper उन्होंने Economic Times को चूज़ किया। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट न्यूज़ से। India joins G twenty O E C D tax framework deal. तो ये बहुत ही मतलब एक कॉम्प्लेक्स सी न्यूज़ है, इसको दो तीन पार्ट्स में समझते हैं, फिर हम इस पूरे कॉन्सेप्ट को, यहाँ पे कॉन्सेप्ट चलता है यहाँ पर equilisationlevy का, तो इसको समझते हैं। सबसे पहले जी ट्वेंटी, तो जी ट्वेंटी है एक ग्रुप ऑफ ट्वेंटी कंट्रीज। मैंने आपको यहाँ पे एक फोटो प्रेजेंट की है, इसके अंदर यहाँ पे क्या है, जी सेवन होता है, जी एट होता है, फिर उसके अंदर अगर आप जैसे जी सेवन के अंदर आप रशिया मिला देते हैं तो जी एट बन जाता है, और उसके अंदर अगर आप बारह और कंट्रीज मिला देते हैं जो इस फोटो के अंदर आप देख सकते हैं, तो मिला के जी ट्वेंटी बन जाता है। पर एज अ कॉन्सेप्ट हमें ये समझना है कि जी ट्वेंटी बस बीस कंट्रीज़ का एक ग्रुप है, तो यहाँ पे एक बीस कंट्रीज़ का ग्रुप हो गया। O E C D, O E C D यहाँ पे मैंने एक फुल फॉर्म भी लिखी हुई है, अगर चाहें तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। Organisation for economic cooperation and development. तो बेसिकली पूरी वर्ल्ड की इकोनॉमिक्स को, टैक्स सिस्टम को ये पूरी मॉनिटर करते हैं। तो ये बेसिकली आप इसका ओ ई सी डी का मतलब समझ सकते हैं इससे। और India joins G twenty O E C D tax framework deal. तो क्या हुआ है कि जी ट्वेंटी ने ओ ई सी डी के साथ मतलब मिल करके एक टैक्स फ्रेमवर्क डील निकाली है, किससे रिलेटेड, आपकी डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं उनसे रिलेटेड। तो उससे क्या होता है मैं अभी हम समझते हैं दो मिनट में। तो उसके बाद क्या हुआ है कि यहाँ पर, अ, बेसिकली इंडिया ने ज्वाइन किया। अब यहाँ पर framework seek to stop profit shifting to low tax jurisdictions, details to be worked out in October. तो यहाँ पर सबसे पहले इसको थोड़ा कॉन्सेप्ट समझते हैं, फिर हम इसके ऊपर आते हैं। तो पास्ट स्टोरी से स्टार्ट करेंगे थोड़ा सा। इसके अंदर क्या है कि यहाँ पर जैसे अमेजोन और गूगल वगैरह हैं, तो आपको क्या लगता है कि किन से अपना, जो किस सोर्सेज से अपना सबसे ज़्यादा रेवेन्यू कलेक्ट करते हैं? तो अगर आपने एड रेवेन्यू सोचा तो बिल्कुल सही आंसर है इसका। बेसिकली जैसे जो आपका फेसबुक हो गया, गूगल हो गया, तो ये इनका जो एड रेवेन्यू होता है वही इनका प्रिंसिपल सोर्स ऑफ इनकम होता है। तो अब क्या होता है कि यहाँ पर ये जैसे गूगल है, उसने, उसने एड रेवेन्यू से जितना भी कलेक्ट किया उसमें से अगर उसका प्रॉफिट निकालना है, क्योंकि क्या होता है कि टैक्स, अ, यूजुअली प्रॉफिट पे लगता है, तो टैक्स प्रॉफिट निकालने के लिए आपका ऐसे कैलकुलेट किया जाता है रेवेन्यू माइनस कॉस्ट। तो अगर आप एड एजेंसीज पर देखें तो उनकी इतनी एज सच कॉस्ट नहीं होती है, क्यों? क्योंकि उनकी सीधी सी बात है उनका खुद का प्लेटफॉर्म है, तो उसकी कॉस्ट उनको बियर करनी नहीं पड़ती। तो अगर देखें तो यहाँ पर क्या करते हैं, अगर उनका, अगर उनको टैक्स प्लानिंग करनी है, टैक्स प्लानिंग का मतलब होता है कि आप प्रॉफिट कम से कम शो करो जिसके ऊपर टैक्स कम से कम लग पाए, ताकि आपका बेसिकली ओवरऑल प्रॉफिट बढ़ जाए। तो वो क्या करते हैं ऐसी कंपनीज, गूगल की मैं आपको एग्जांपल देके बता रहा हूँ, ऐसी सारी कंपनीज इससे रिलेटेड ऐसे ही करती हैं। तो ये क्या करती है यहाँ पर कि उनका जितना भी रेवेन्यू है उसमें से वो कॉस्ट को निकाल देती है। मतलब कैसे करती हैं कि जैसे उनका, अ, लेट सपोज पूरे वर्ल्ड के अंदर जितना भी रेवेन्यू आया उसको बता देगी कि आयरलैंड में हमने ज़्यादा सैलरी दी है आयरलैंड में बेसिकली हमारी कॉस्ट बढ़ गई तो ओवरऑल पूरे ग्लोब के अंदर हमारी कॉस्ट मतलब ओवरऑल बढ़ गई और उसके अंदर क्या हुआ कि इनका रेवेन्यू कम हो गया तो प्रॉफिट कम हो गया, इनको टैक्स कम देना पड़ेगा। ऐसा ही क्यों करते क्योंकि आयरलैंड के अंदर कम टैक्स रेट चल रहा है, क्योंकि जिनको मान लो इन्होंने सैलरी दी भी या नहीं भी दी तो उसके ऊपर इनको टैक्स रेट काफ़ी कम देना पड़ेगा और यहाँ पे अगर प्रॉफिट कम हो जाएगा तो इनको अदर कंट्रीज में भी टैक्स कम देना पड़ेगा। तो ये बेसिकली इंटरनेशनल टैक्स प्लानिंग आप इसको बोल सकते हैं। तो उसके बाद क्या हुआ कि यहाँ पर कुछ कंट्रीज ने मेजर्स लेना स्टार्ट किया। क्यों? क्योंकि अपन जैसे मान लो इंडिया के अंदर इसने बिजनेस किया वन थाउजेंड रुपीज़ का और इसकी एक्चुअल कॉस्ट थी टू हंड्रेड रुपीज़, पर इसने क्या किया कि छः सौ की कॉस्ट आयरलैंड में दिखा दी और यहाँ पर छः सौ रुपीज़ और माइनस कर दिए, तो इसकी टोटल कॉस्ट यहाँ पे इसने आठ सौ रुपये बता दी। बट इसके बाद जो हम जिस जिस इनकम पे हमने टैक्स लगाया इंडिया की गवर्नमेंट ने, वो सिर्फ टू हंड्रेड रह गई। तो यहाँ पर एट हंड्रेड से यहाँ पे एट हंड्रेड पर टैक्स लगता, यहाँ पर अब जाके टू हंड्रेड पर टैक्स लगा, तो ये आपको समझ ही आ रहा होगा कि बहुत कम हो गया। तो इसकी वजह से क्या हुआ कि यहाँ पर काफ़ी सारी कंट्रीज इससे नाराज़ हो गई और उन्होंने अपने मेजर्स लगाना स्टार्ट किया। तो काफ़ी कंपनीज ने क्या किया कि यहाँ पर इन्होंने जैसे सबसे पहले ये मेजर लिया गया था फ्रांस के द्वारा, तो फ्रांस ने क्या किया कि जैसे इनका थाउजेंड रुपीज़ का रेवेन्यू है तो इसके ऊपर क्या किया इन्होंने थ्री परसेंट टैक्स चार्ज कर दिया यहीं पर ही। तो आपने क्या बोला कि आपका एक्सपेंस जितना भी है हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, बट आपका जितना रेवेन्यू है ना इसी से आप तीन परसेंट टैक्स दे दो हमको। यहीं से मान लो तीस रुपये हो गए तो तीस रुपये यहीं से टैक्स ले लिया, तो उसकी वजह से इनका जो पूरा ओवरऑल टैक्स कलेक्शन है वो इंक्रीज कर गया फ्रांस का। तो अब देखिए तो इसके बाद क्या हुआ, इंडिया ने करीब करीब दो स्टेप्स लिए मेजरली। इसके बाद क्या है कि यहाँ पर मतलब बेसिकली हम दो स्टेप्स को समझते हैं क्या लिए। अब इसके अंदर समझते हैं कि पहला स्टेप क्या था। पहला स्टेप जो इंडिया की गवर्नमेंट ने लिया इसके मतलब इस पूरा जो हो रहा था इसके अगेंस्ट में, इन्होंने क्या बोला कि आपको जितना भी एड का रेवेन्यू आ रहा है, हमें आपके बाकी रेवेन्यू से कोई मतलब नहीं है, जितना भी एड का रेवेन्यू आ रहा है उस पर आप छः परसेंट टैक्स हमें ऐसे ही दे दो, पहले ही दे दो। वही यहाँ पे रेवेन्यू का कॉन्सेप्ट तो वही हो गया कि आपको कॉस्ट माइनस नहीं करने दी जाएगी, जितना भी आपका एड का रेवेन्यू आ रहा है उसमें से आप छः परसेंट दे दो। दूसरा इन्होंने मेजर क्या लिया उसके बाद मतलब बेसिकली कुछ टाइम बाद, अभी आप कह सकते हैं रिसेंटली ही लिया है, तो इसके बाद क्या लिया इन्होंने कि जो टोटल रेवेन्यू है, जैसा फ्रांस ने लिया था थ्री परसेंट का, यहाँ पे इंडिया ने ले लिया दो परसेंट का। जो आपका टोटल रेवेन्यू जैसे एड रेवेन्यू, एड रेवेन्यू के अलावा आपको क्या लगता है कहाँ से आता होगा गूगल के पास रेवेन्यू? जैसे मेजरली हो गया आपका प्ले स्टोर हो गया, आपकी जो बुक्स वो सेल करते हैं और कुछ अदर जैसे सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं या किसी इन्वेस्टमेंट करते हैं कहीं पे, तो वो सब रेवेन्यू मिला करके उसका टू परसेंट अगर हम निकाल लें तो वो उत-, उतना टैक्स पे करना पड़ेगा आपको इंडिया के अंदर ही। तो ये बेसिकली कुछ टाइम से दो मेजर्स निकले हुए थे इंडिया के अंदर। अब क्या हुआ है कि यहाँ पर काफ़ी सारी कंट्रीज़ ने आ, बोला है कि ये मतलब यूनिफॉर्मली होना चाहिए हर कंट्री के अंदर, जैसे कि आपका जैसे फ्रांस लगा रहा है तीन परसेंट, इंडिया लगा रहा है दो परसेंट, ऐसी अदर कंट्रीज भी कुछ कुछ मेजर्स ले रही हैं कि कोई एड रेवेन्यू पे लगा रही है। तो अब क्या बोला है यहाँ पर इस समिट में, जो ये OECD की समिट हुई थी, इसमें बोला गया है कि एक ग्लोबल टैक्स भी डील बना दो। तो उसमें क्या होगा कि यहाँ पे सारे इक्वलाइजेशन की जाएगी, यानी कि जो भी कंट्रीज ऐसे डिजिटल चीज़ों पे टैक्स लगा रही हैं उसको इक्वलाइज किया जाएगा कि same amount of tax, rate of tax लगेगा। तो यहाँ पे ये बेसिकली यही था पूरी न्यूज़ के अंदर। इसमें यही हुआ है कि यहाँ पर वर्कड आउट इन ट्वेल्व मतलब अक्टूबर, अक्टूबर के अंदर ये वर्कड आउट हो जाएगा अक्टूबर तक, और will likely roll out from twenty twenty three, तो दो साल के अंदर अंदर ये रोल आउट कर जाएगा। ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का मतलब है यहाँ पर जो ट्वेंटी ट्वेंटी टू से लेकर ट्वेंटी टू का, सॉरी ट्वेंटी ट्वेंटी टू से लेकर ट्वेंटी थ्री का जो फाइनेंशियल ईयर बेसिकली उसके अंदर रोल आउट कर जाएगा ये। यहाँ पे आप इसको समझ सकते हैं। तो ये काफ़ी थोड़ी कॉम्प्लेक्स ही न्यूज़ थी, अगर आपको समझ में आ गया तो काफ़ी अच्छी बात है, नहीं तो कोई बात नहीं, आप रिवाइंड करके भी एक बार देख सकते हैं इसको। sebi प्रपोजल में bolster IPO bound founders right. तो इसके अंदर बोल्स्टर का सबसे पहले मीनिंग होता है कॉन्फिडेंस देना, इंश्योर करना। तो इसके अंदर क्या है कि sebi का प्रपोजल किस चीज़ का, यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि मैं आपको, तो sebi का प्रपोजल किस चीज़ का, तो यहाँ पर आपके, तो यहाँ पे sebi का प्रपोजल किस चीज़ का, सुपीरियर वोटिंग राइट्स का। यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉन्सेप्ट चलता है सुपीरियर वोटिंग राइट्स। इसके अंदर हम थोड़ा सा पहले ये डिस्कस कर लेते हैं, फिर इस न्यूज़ के ऊपर वापस से आएंगे। तो एक कंपनी है लेट्स सपोज, उसके अंदर टेन पीपल हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर उनके। उसके अंदर मान लेते हैं कि यहाँ पे पांच जो हैं उसके पास सुपीरियर राइट्स हैं, जो भी होते हैं, अभी हमने समझा नहीं है, जो भी होते हैं पांच, पांच हैं इनके पास, और पांच के पास ये नहीं है। तो इसके बाद क्या होगा कि सुपीरियर वोटिंग राइट्स के लिए इनके पास एक ही इनका शेयर जो होगा उसके लिए इनके पास एन नंबर ऑफ राइट्स हो सकते हैं। लेट सपोज ये टू इज टू वन की रेशियो में है, तो उसके बाद क्या होगा कि वो एक का वोट डालेंगे, उससे उनका दो शेयर काउंट होगा। तो लेट सपोज जैसे पांच ने अपना वोट किया, तो अगर किसी डिसीजन के फेवर में एक ने भी वोट कर दिया तो वो दो के वोट के इक्वल काउंट होगा। इसलिए होता है ताकि जो ओनरशिप का पैटर्न है उसके अंदर अगर आपकी ओनरशिप कम भी हो जाती है ओनर्स की, प्रमोटर्स की, तो उसके लिए क्या है कि आपका स्टेक बना रहा है डिसीजन मेकिंग के अंदर। तो ये इसीलिए होता है बेसिकली। और ये आपको मैं अगर बताऊं तो ये स्पेसिफिकली फाउंडर्स और प्रमोटर्स को ही मिलता है। तो जो सुपीरियर वोटिंग राइट्स है यहाँ पे एन इस टू वन मैंने यहाँ पे भी लिखा हुआ है कि आपके ये टू इस टू वन तो मैंने एग्जांपल दिया, थ्री इस टू वन भी हो सकता है कि आप एक वोट डालें तो थ्री वोट्स इक्वल काउंट हो। ये ऐसे ऐसे करके टेन इस टू वन तक भी हो सकता है कि आप एक वोट डालें और टेन वोट्स के इक्वल काउंट हो। तो ये बोला यहाँ पर। और आगे देखें तो sebi ने रूल्स निकाला है एस आर शेयर को और मतलब इन्हेंस करने के लिए। यहाँ पे यही बोला है कि मूव में help founders dilute stakes without losing control. यही मैंने आपको आपको एक्सप्लेन किया कि आप, आप स्टेक्स को, अपने शेयर होल्डर पैटर्न को कम भी कर सकते हैं, आपका कंट्रोल लूज नहीं होगा, मतलब कुछ एक्सटेंट तक। Make tax system more efficient, इसकी वजह से टैक्स सिस्टम काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आप मतलब ट्रांसपेरेंसी हो जाएगी ज़्यादा से ज़्यादा, कि अगर जैसे कम लोग होते हैं तो ट्रांसपेरेंसी ज़्यादा हो जाएगी फिर। अब यहाँ पे देखें तो यहाँ पर इन्होंने बताया proposed rule founders will no longer need to hold S R for six months before IPO. तो यहाँ पे प्रपोज्ड रूल जो sebi का प्रपोज्ड रूल है, जो हेडलाइन के अंदर था कि sebi का प्रपोजल, ये प्रपोजल जो था वो आप यहाँ पर इन्होंने बताया हुआ, एक्सप्लेन किया हुआ है। इसके अंदर पहली जो आर्टिकल या जो चीज़ है इसके अंदर, क्लॉज है इसके अंदर, ये इन्होंने बोला है कि यहाँ पर जो फाउंडर्स हैं उनको छः मंथ पहले आईपीओ से, आईपीओ के छः मंथ पहले तक एसआर होल्ड करने की अब ज़रूरत नहीं है, पहले होती थी अब नहीं है। अब आगे देखिए तो net worth criteria will also be done with way. तो यहाँ पे नेटवर्थ की बेसिकली बात है कि जो फाउंडर्स और जो प्रमोटर्स हैं जो आईपीओ लेके आ रहे हैं कंपनी के, उसकी नेटवर्थ जो है वो भी एक स्पेसिफिक क्राइटेरिया के अंदर होनी चाहिए थी, वो भी हटा दिया जाएगा। तो ये बेसिकली यही था इसके अंदर, ये प्रपोज रूल था बेसिकली। तो तो ये प्रपोज रूल था बेसिकली, इसके अंदर हमने बाकी कॉन्सेप्ट जो था एस आर का वो डिस्कस कर लिया। आगे चले तो Great Wall extends term sheet for GM plant take over. तो ग्रेट वॉल सबसे पहले समझ लेते हैं। ग्रेट वॉल है आपका चाइनीज का एक एसयूवी मेकर है, इसका पूरा नाम है ग्रेट वॉल मोटर्स। तो उन्होंने क्या बोला है कि यहाँ पर एक कंपनी है जीएम, जो जीएम का मतलब है जनरल मोटर्स। तो इसमें क्या है कि यहाँ पर ग्रेट वॉल मोटर्स जो है वो जनरल मोटर्स को टेक ओवर करने लग रहा था। तो इसमें क्या हुआ है कि अब इस पीरियड को एक्सटेंड कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर न्यू दिल्ली के लिए ग्रीन सिग्नल मिल रहा है। बेसिकली न्यू दिल्ली वाले चाइनीज एक कंपनी को इन्वेस्टमेंट करने के लिए सीधी सी बात है कुछ यहाँ पे फॉर्मेलिटीज़ पूरी करनी ही पड़ेंगी। तो ऐसी जो फॉर्मेलिटीज़ इनको पूरी करने के लिए अभी टाइम ले आए न्यू दिल्ली के ग्रीन सिग्नल ने, मतलब बेसिकली प्रपोजल ने। अब यहाँ पे देखते हैं कि more time, more more time जो भी मिला एक्सटेंशन की वजह से, इसके लिए क्या है कि extension has given more breathing space to both Great Walls and General Motors. तो यहाँ पे ब्रीदिंग स्पेस मतलब है यहाँ पर कि वो कुछ अपनी फॉर्मेलिटीज़ पूरी कर सकते हैं, अपने कुछ रेगुलेशंस पूरे कर सकते हैं कि ये टेक ओवर से रिलेटेड। दूसरी बात है GM India has managed to create a mini breakthrough with the Talegaon plant workers. तो जीएम इंडिया की प्रोडक्शन और सेल्स जो है काफ़ी ज़्यादा बूम कर गई एक रिसेंट पीरियड ऑफ टाइम के लिए। इन्होंने क्या किया यहाँ पर टेलीगॉन के प्लांट वर्कर्स की हेल्प से बेसिकली, तो ये आप समझ सकते हैं। ये टेलीगॉन प्लांट का बेसिकली प्लांट का कुछ नहीं है यहाँ पे, बेसिकली कि जो उनका प्लांट का मतलब है प्रोडक्शन साइट, जैसे कि यहाँ कहीं पे फैक्ट्री है इनकी, तो वो उनका प्लांट वैसा प्लांट। तो हमने इसके अंदर डिस्कस कर लिया। आगे चलते हुए companies go for forensic probe following fake vaccination scam. तो फॉरेंसिक का सबसे पहले मीनिंग समझते हैं। आपने एक स्क्रूटिनी वर्ड सुना होगा। स्क्रूटिनी मतलब होता है कि किसी चीज़ के अंदर, किसी मैटर के अंदर रिसर्च करना या किसी जांच पड़ताल बेसिकली कहते हैं हिंदी में। तो फॉरेंसिक का मतलब होता है एक ऐसी स्क्रूटिनी जो स्पेशलाइज्ड हो स्कैम्स को आइडेंटिफाई करने के लिए। स्क्रूटिनी में क्या होता है, आप मान के चलते हैं कि स्कैम नहीं हुआ है, आपको बेसिक बस एक फॉर्मेलिटी कंप्लायंस पूरा करना होता है। अब फॉरेंसिक के अंदर होता है कि आपका आप मान के चलते हैं कि स्कैम हुआ हुआ है, यहाँ पे कुछ फ्रॉड हुआ हुआ है, बट आपको ये मतलब कुछ डिटेल्स उसकी निकालनी होती है कि कैसे हुआ, क्या हुआ, एटसेट्रा। तो ये फॉरेंसिक होता है forensic probe following fake vaccination scam. तो यही बेसिकली कि हॉस्पिटल जो टीयर टू सिटीज़ और टीयर थ्री सिटीज़ के अंदर हैं, कुछ मिडल मैन जो इसके अंदर हैं, किसके अंदर, फेक वैक्सीनेशन स्कैम के अंदर, कि बेसिकली कई जगह पे अलेज किया जा रहा है कि आपने फेक वैक्सीन लगा दी और प्राइसेस वगैरह पूरे ले लिए और इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लेटेड फिगर्स शो हो रही हैं वैक्सीन की। तो इसकी मैं क्या बोला कि यहीं पे ये फॉरेंसिक मतलब इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करेंगे। अब आगे चलते हैं यहाँ पर battle ready PUBG games calling in new avatar. तो यहाँ पे आपने देखा ही होगा पबजी के बारे में, तो इन्होंने कि पबजी ने पहले तो बैन हो गई थी, यहाँ पे इन्होंने पूरी टाइमलाइन के बेसिस पे बताया हुआ है कि चाइनीज मार्केट की गेम पबजी या बैन हो गई थी पहले। It was among Chinese apps banned by India in June 2020। June 2020 के अंदर काफ़ी सारी जैसे टिकटॉक बैन हुआ था, तो उसके साथ ही साथ पबजी बैन हो गई थी उसके रिसेंट पीरियड ऑफ टाइम में। BGMI specifically crafted for India is both created and published in the country by Krafton. तो क्राफ्टन ने बनाई है जो बीजीएमआई नई पबजी आई है, इन्होंने क्या किया यहाँ पर क्रिएटेड और पब्लिश पूरी पूरी तरह से बेसिकली इंडियन गेम है। तो इसके अंदर समझ सकते हैं। अब न्यूज़ में क्या है कि यहाँ पर सबसे पहले तो कि जब प्री रजिस्ट्रेशन का पीरियड चल रहा था तो 20 मिलियन रजिस्टर्स ने ट्वेंटी मिलियन गेमर्स ने इनके ऊपर बेसिकली रजिस्टर किया और इसको एक्सपीरियंस किया। अब जो ये कल लॉन्च हो गई थी, लाइव हो गई थी, अब इन्होंने क्या है कि यहाँ पर 40 मिलियन गेमर्स ने एक दिन के अंदर अंदर टोटल साइन अप किया है। तो ये बहुत ही इनॉर्मस फिगर है और इससे एक्सटेंट पता चल रहा है इसके इन्फ्लुएंस का, ये कितनी इन्फ्लुएंशियल बेसिकली गेम है, कंपनी है और मतलब सब कुछ। तो ये अब चाहे तो उसके अंदर और भी पढ़ सकते हैं, बट हमने जो पूरा फर्स्ट पेपर है वो कवर कर लिया है। काफ़ी दिनों से जो पैटर्न चल रहा था कि आधे पेज पे ऐड आ रहा था, हम उसको डिस्कस भी कर रहे थे वैसे तो, बट हम ये जो है ब्रेक हो गया। अच्छी बात है क्योंकि इससे आप समझ सकते हैं कि ऑलमोस्ट तीन न्यूज़ यहाँ पर है जो ज़्यादा ही है। तो ये हमने डिस्कस कर लिया। आगे चलते प्योर पॉलिटिक्स का सेक्शन है, इसके अंदर कोई भी कॉन्सेप्ट बेस्ड न्यूज़ नहीं होती है, इसको आप पूरी तरह से स्किप भी कर सकते हैं। अगर आपको अपने मतलब जो भी आप एग्जाम वगैरह दे रहे हैं उससे रिलेटेड ये लगता है तो आप पढ़ सकते हैं इसको। तो ये प्योर पॉलिटिक्स का सेक्शन था। इसके आगे इसके दो पेजेस आते हैं डेली बेसिस पे, तो सेकंड और थर्ड पेज इसको हम स्किप करेंगे दोनों को। यहाँ पे बीच में गैप, चलो इसको स्किप करेंगे, आगे चलते हैं। Companies pursue profit, first news cover करेंगे। R I L deal could net cloud cloud one billion plus in revenue say experts. तो यहाँ पे क्या है कि आर आई एल ने गूगल के साथ डील अनाउंस की थी अपनी एनुअल जनरल मीटिंग में। तो उसके बाद क्या है कि ये डील होने के बाद अब तक क्या हुआ है, सबसे पहले ये समझते हैं। Google has put 4.5 billion in Jio platforms for 7.73% stake. तो गूगल ने इन्वेस्टमेंट किया है जियो प्लेटफॉर्म्स के अंदर। जियो प्लेटफॉर्म्स का बेसिकली मीनिंग यही है, जियो की जो कम्युनिकेशन टेलीकॉम कंपनी लिमिटेड है उसके अंदर इन्वेस्टमेंट की है 4.5 बिलियन की, किसके लिए 7.7% थ्री ओनरशिप उसके बाद है। अब अब क्या कर सकते हैं इसके बाद four billion revenue of Google cloud segment in two thousand in quarter one. तो यहाँ पे बोला हुआ है कि जो गूगल का क्लाउड सेगमेंट है, मैंने अभी आपको बताया था कि गूगल का मेन रेवेन्यू आता है आपके एडवर्टीजमेंट सेगमेंट से। तो ऐसे ही एक सेगमेंट है क्लाउड सेगमेंट, ऐसे ही जैसे प्ले स्टोर एक सेगमेंट हो गया, ऐसे ही आपका एक फोटोज एक सेगमेंट हो गया, गूगल ड्राइव पे जो लोग सब्सक्रिप्शन लेते हैं उसका एक सेगमेंट हो गया। तो ऐसे आपका गूगल क्लाउड का एक सेगमेंट है। तो इससे टोटल का जो गूगल का रेवेन्यू आया है वो है फोर बिलियन। क्या है कि आर आई एल और गूगल की जो पूरी डील हुई है वो डोशे बैंक, डोशे बैंक यहाँ पर जर्मनी बैंक के थ्रू हुई है। बेसिकली अगर कोई भी ट्रांजैक्शन होती है तो इसके थ्रू ही की जाती है। अब क्या है कि यहाँ पर यही बोला हुआ है कि आर आई एल के डील के बाद वन बिलियन प्लस रेवेन्यूज हो गए। अब इस डील के अंदर क्या है कि आर आई एल अपने जियो फोन्स वगैरह के अंदर गूगल को प्री इंस्टॉल्ड करके देगा और यहाँ पे पूरे इंडिया के अंदर गूगल की यूज़ को प्रमोट करेगा। तो इसके अंदर हमने समझ लिया इसको पूरी न्यूज़ को। ये बेसिकली दोनों कंपनीज के लिए बहुत पॉजिटिव इंपैक्ट क्रिएट करेगा, रिलायंस और गूगल भी। तो हमने इसके अलावा जो कंपनीज पॉजिटिव प्रॉफिट के अंदर पूरे के अंदर एड्स हैं तो उसको हम स्किप करेंगे, सीधी सी बात है। आगे चलते तो company COVID nineteen impact pharma and companies. तो इसमें ahead of festivals online discount to free up sales. तो अगर आप देखें तो online platform, e commerce platforms जो होते हैं उनके लिए सेल्स वगैरह का जो सीजन है वो आपका ऑलमोस्ट स्टार्ट होता है अगस्त से। तो अगस्त सितंबर से लेकर के आप पूरा दिसंबर तक ही मान सकते हैं, क्योंकि कि क्रिसमस वगैरह जो रहते हैं, न्यू ईयर रहता है वहाँ पे, तो वहाँ तक जो है सीजन चलता है। तो इसके अंदर एक कॉन्सेप्ट चलता है आपका प्लस माइनस टू डेज का।
तो जिस दिन मेन फेस्टिवल है उसके दो दिन पहले तक और उसके दो दिन बाद तक बेसिकली सेल्स के अंदर सबसे ज़्यादा बूम रहता है। उसके बाद उसके अलावा जो डेज है, जैसे मान लो किसी और आगे एक फेस्टिवल है उसके अंदर बेसिकली फोर डेज से ज़्यादा का गैप है, मान लो फाइव डेज का गैप है, तो बीच का मिडिल वाला जो एक दिन होगा उसके बाद जैसे दो दिन है, तो यहाँ पे जो मिडिल वाला डे है उसके अंदर बेसिकली नॉर्मल सेल्स रहेंगी। क्यों? क्योंकि एक फेस्टिव सीजन जो होता है उसकी यहाँ पे टेंडेंसी मानी जाती है कि प्लस माइनस टू डेज तक ही वो पुश कर सकता है सेल्स को। तो ये हमने इसके अंदर डिस्कस कर लिया है। जो फेस्टिव के अंदर एक कॉन्सेप्ट चलता है, मैंने आपको एक बता दिया, क्योंकि आपको अगर आगे भी पढ़ें तो आपको मिल सकता है। Students headed to Europe in a fix after Covaxin shot. तो यहाँ पे क्या हुआ कि पहले एक इसके अंदर हैसल चल रहा था कि यूरोप वाले अलाउ नहीं कर रहे थे कोविशील्ड को, कि मतलब कोविशील्ड आप लगवा के आ जाओ, तो ये मना कर रहे थे उसके लिए। अब क्या है कि काफ़ी सारी कंट्रीज ने एक्सेप्ट कर लिया कोविशील्ड को, जैसे जर्मनी, स्लोवेनिया, ऑस्ट्रेलिया और ये चार और हैं यहाँ पर। अब और दूसरी बात, कोवैक्सीन को तो पहले भी अलाउ कर ही दिया था काफ़ी कंट्रीज ने। अब क्या हुआ है कि काफ़ी जो ये तो बेसिकली हम जो पास्ट स्टोरी थी वो डिस्कस कर ली। अब क्या हुआ है कि कोवैक्सीन के शॉट के बाद काफ़ी सारे स्टूडेंट्स जो हैं जा रहे हैं यूरोप। तो बेसिकली हमने जो इसके अंदर मेन न्यूज़ थी वो भी डिस्कस कर लिया। इसके अलावा कोई भी इसके अंदर कॉन्सेप्ट बेस्ड न्यूज़ नहीं है, अगर आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। इसका कोई भी डाउट अगर आपको मिले भी तो भी आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। Big companies raise 31 billion via ECBs in financial year 21 to retire costly debt. तो यहाँ पे बेसिकली ये बेसिकली ईसीबी का सबसे पहले कॉन्सेप्ट समझते हैं। ईसीबी का मतलब होता है आपका एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग। मैं यहाँ पे लिख भी दूंगा इसके अंदर एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग। इसके अंदर बेसिकली मीनिंग होता है कि जैसे कंपनीज हैं वो बाहर की कंपनीज से डेट कितना मतलब इशू करती हैं, बोरो करती हैं, तो वो होता है बेसिकली। इससे क्या होता है कि यहाँ पर पहले तो ये समझ लेते हैं, यहाँ पे कुछ इन्होंने कंट्रीज बताई, कंपनीज बताएंगे कि इंडिया की कंपनीज और बाहर की कंपनीज जो कैसे रेज कर रही हैं 2021 के अंदर, इन्होंने कैसे रेज किया है ईसीबी को। तो अब क्या हुआ है कि यहाँ पर पोस्को एक कंपनी है, वो साउथ कोरिया की है, इसके अलावा सारी कंपनीज इंडिया की ही हैं। साउथ कोरिया की कंपनी है ये पोस्को, ये स्टील से रिलेटेड अगर कंपनी अगर आपको नहीं पता तो स्टील से रिलेटेड कंपनी है। इसके अंदर आगे देखें तो यहाँ पर Reliance Industries, Adani group, Gland Pharma, POSCO, Larsen Toubro, तो ये सारी कंपनीज हैं जो ये ड्रॉ कर रही हैं ईसीबी से पैसा। तो यहाँ पे इन्होंने यही बताया हुआ है। इससे बेसिकली दो इंपैक्ट पड़ते हैं कि आपके मतलब एक तो यही इंपैक्ट है कि आपको इंडस्ट्री को, कंपनी को जो डेट मिल गया उससे वो आगे अपना बिजनेस एक्सपैंड कर सकती है। पर एक और ये फॉरेन रिजर्व पे क्या इंपैक्ट है, क्यों? क्योंकि जब ये पे किया जाएगा, जब ये फॉरेन रिजर्व के अंदर ही पे किया जाएगा तो इससे काफ़ी मतलब आप एक पॉजिटिव इंपैक्ट भी कह सकते हैं, क्योंकि जब ये मिला होगा, जब आपका फॉरेन रिजर्व बढ़ गया और जब ये पे करना है वापस तो ये बढ़ मतलब बेसिकली घट गया, तो ये फॉरेन रिजर्व के ऊपर छोटा सा इंपैक्ट इसके ऊपर पड़ेगा। आगे देखें तो इंटरनेशनल रिलेशंस के ऊपर एक काफी पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ता है इसके ऊपर, अगर कंपनी रीपे कर देती है तो। जैसे यहाँ पे एक कंपनी है काफी सारी, अगर कोई भी कंपनी रीपे नहीं करती है तो वहां के लोगों को इस कंपनी से फर्क नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि वहां पे इसका बिजनेस ही नहीं है। यहाँ पे बिजनेस है कि यहाँ पर अगर ये कंपनी रीपे नहीं करती है तो ओवरऑल पूरी कंट्री का जो इमेज है वो डाउन हो जाती है उस कंट्री के अंदर। तो क्रेडिबिलिटी और यहाँ पे ऐसे इश्यूज आ सकते हैं इंटरनेशनल रिलेशंस वाले कॉन्सेप्ट के अंदर।
तो हमने इसके अंदर पूरा डिस्कस कर लिया, अगर आप आगे चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं। इसके अंदर आगे चले तो इकोनॉमी माइक्रो एंड मैक्रो का सेक्शन है। ये बेसिकली इसके अंदर एज सच कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता है, बट एक मतलब जैसे मैं आपको फर्स्ट न्यूज़ बता देता हूँ। Exports exports grow 47.3% to 35 32.5 billion in June. तो अगर आप कुछ टाइम से पढ़ रहे हैं तो ये बेसिक न्यूज़ आपको समझ में आ गई होगी। इसके अंदर क्या है कि एक्सपोर्ट्स जो भी होते थे इंडिया के थ्रू वो 47.3 से बढ़ गए हैं, और यहाँ पे इन्होंने जैसे नीचे ही वाली लाइन में बताया हुआ है कि किस गुड्स के अंदर बढ़े हैं। तो जैसे इंजीनियरिंग गुड्स, कोई मशीनरी हो गई, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, पेट्रोल और डीजल वगैरह हो गए, जेम्स और ज्वेलरी हो गई। तो ये बेसिकली होते हैं कि इसके अंदर इसकी वजह से बढ़ा है और थर्टी टू बिलियन यहाँ पर मतलब टोटल मिलाकर के हो गया है अब एक्सपोर्ट्स। तो अभी आप ये जो तो यहाँ पे हमने जो पूरा इसके अंदर डिस्कस कर लिया, अगर आप चाहें तो इसके अंदर और भी पढ़ सकते हैं आधे पेज वगैरह के अंदर अंदर तो इसके अंदर एड्स ही हैं, बट फिर भी अगर आप बाकी कोई पढ़ते हैं तो आप जो कमेंट कर सकते हैं अगर आपको कोई भी डाउट हो। ब्रेकिंग आइडियाज, तो ये बेसिकली एडिटोरियल का सेक्शन होता है। इसके अंदर it's now post office office, तो ये बेसिकली एक एडिटोरियल है। इसके अलावा भी दो एडिटोरियल्स हैं इसके अंदर। अगर आप जैसे कोई कैट वगैरह की प्रिपरेशन करें, जैसे कमेंट में एक जो सब्सक्राइबर थे उन्होंने बोला था कि वो कैट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो उसके लिए मेरे हिसाब से ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा अगर आप एडिटोरियल को रोज़ पढ़ते हैं तो। तो आगे चले तो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स का सेक्शन है। इसके अंदर क्या है कि यहाँ पर जैसे अराउंड द वर्ल्ड का है बेसिकली नाम, तो इसके अंदर पूरी इंटरनेशनल पॉलिटिक्स होती है। जैसे बाइडन ने क्या कहा, आपके जॉनसन ने क्या कहा, ऐसे ऐसे करके इसके अंदर न्यूज़ होती है। जैसे कि और जैसे आप यहाँ पे भी देख सकते हैं। और लास्ट में आके तो इन्होंने एड्स दिया गया यहाँ पर, तो इसको भी हम डिस्कस पूरी तरह से नहीं करते हैं। तो आगे चलते हैं, यहाँ पर सैटरडे फीचर एंड स्पोर्ट्स का सेक्शन होता है। ये बहुत ही मतलब सैटरडे स्पेसिफिक सेक्शन है। इसके अंदर सोशल ट्रेंड से रिलेटेड न्यूज़ सबसे ज़्यादा होती है। और अगर आप चाहें तो इसको पूरा स्किप भी कर सकते हैं। अब मैं डेली बेसिस पे भी नहीं बोलूँगा क्योंकि ये एक ही दिन आता है बेसिकली, तो इसको आप पूरी तरह से जो है स्किप कर सकते हैं। तो सैटरडे के दिन बेसिकली टेन पेजेस का ही सेक्शन आता है। अगर मैं आपको बताऊँ तो एक और हम न्यूज़ इसके अंदर बीच में रह गई शायद, मैंने वो बेसिकली जब मैं इससे पहले पढ़ रहा था, जब मैंने वो हाँ ये तो इसके अंदर यहाँ पे क्या है कि Chris Wood launches India equity portfolio. तो यहाँ पे क्या है कि क्रिस वुड सबसे पहले समझ लेते हैं। क्रिस वुड का मतलब है क्रिस्टोफर वुड। ये कौन है? जेफरीज। जेफरीज एक ग्लोबल फर्म है, इन्वेस्टमेंट सर्विसेज प्रोवाइड करती है। कैसी इन्वेस्टमेंट सर्विस? जैसे म्यूचुअल फंड हो गए, आपकी एडवाइजरी सर्विसेज हो गई कि आप इस स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट कर लो, या ब्रोकर वाली सर्विसेज हो गई, वो सब प्रोवाइड करती है जेफरीज। तो इसके ये बहुत ही बड़ी कंपनी है, इसके ग्लोबल हेड है यहाँ पर इक्विटी स्ट्रेटेजी वाले global head basically Christopher Wood, Chris Wood आपका जो नाम है। अब इन्होंने क्या बोला है कि इक्विटी का, इक्विटी का मतलब होता है कि आप शेयर्स के अंदर कितना इन्वेस्ट करें। इसकी इक्विटी के अलावा हो सकता है कि आप जैसे गोल्ड के अंदर इन्वेस्ट करें तो वो इक्विटी नहीं होगा। आप किसी, किसी कंपनी को लोन दें, किसी को डिबेंचर दें, तो वो इक्विटी नहीं होगा, वो डेट होगा। तो इक्विटी के अंदर आप कैसे कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं इंडिया के अंदर, वो इन्होंने पूरा आइडियल सा पोर्टफोलियो जो इन्हें लगता है वो बना के दिया है। तो यहाँ पे सम, जो समझने वाली बात वही है, जैसे यहाँ पे मैं आपको एग्जांपल दूँ तो आईसीआईसीआई बैंक के अंदर ये कह रहे हैं कि आप अपने जितना भी आपका पोर्टफोलियो, मान लो सौ रुपये आपका पोर्टफोलियो है, तो उसमें से सात रुपये आप आईसीआईसीआई बैंक के अंदर डालो। तो इस पूरे मीनिंग के अंदर इन्होंने पूरा पोर्टफोलियो डिजाइन करके दिया है। अगर आपको जैसे इंडिया के अंदर इक्विटी जो चीज़ों के अंदर इन्वेस्ट करना है तो अब यहाँ पे क्या है, इन्होंने यहाँ पर बोला हुआ है कि सबसे ज़्यादा इन्होंने जो इसके अंदर इन्वेस्टमेंट बताई है वो बताई है एनर्जी के सेक्टर के अंदर। जैसे यहाँ पे टेन टेन परसेंट दो इंडस्ट्रीज के अंदर, जैसे यहाँ पे आप देखेंगे तो seven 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 four four ऐसे है, तो यहाँ पे टेन परसेंट बहुत ज़्यादा हो जाती है। अगर देखें तो यहाँ पर रियल एस्टेट के अंदर इन्होंने काफ़ी बताई है एट फाइव फोर, सिर्फ तीन ही कंपनीज के अंदर। यहाँ पे आप काफ़ी सारी कंपनीज को एवरेज लेंगे तो आपको पता चलेगा कि सबसे ज़्यादा एनर्जी और रियल एस्टेट के अंदर ही बताया इन्होंने।
तो ये जो है इसके अंदर हम समझ सकते हैं कि मतलब बेसिकली जो ऐसा अगर कोई बड़ा एनालिस्ट कुछ ऐसे बोलता है तो उसका काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव और नेगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता है। बेसिकली उसका इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा होता है क्योंकि जो सेंटिमेंट होता है मार्केट का वो काफ़ी ज़्यादा उससे इंपैक्ट होता है। तो इस न्यूज़ को कवर करने के बाद हमने जो पूरा आर्टिकल जो मतलब पूरा newspaper जो है कवर कर, और इसके बाद जो मैं आपको जो इसकी pdf है वो आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक कर दूंगा। और उसके अंदर क्या है कि मैंने आपको ड्राइव के अंदर एक पूरा फोल्डर बना दिया है, उसके अंदर आपको सारे जो है newspapers एक ही प्लेस पे मिल जाएंगे अभी तक के सारे। और साथ ही साथ आप telegram group को ज्वाइन कर सकते हैं, उसका भी जो आपको लिंक है वो डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा, या फिर आपको अबाउट सेक्शन के अंदर भी मिल जाएगा। वो telegram group को ज्वाइन कर लें। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो मैंने आपको बोला कमेंट भी कर सकते हैं, आप अगर चाहें तो इसके अंदर भी पोस्ट कर सकते हैं। बेसिकली जो ज़्यादा डाउट्स आते हैं आजकल वो इसी के अंदर ही आते हैं मेरे पास, तो मैं इसको जो है हर डाउट को अपनी बेस्ट पॉसिबल मैनर में क्लियर करने की कोशिश करता हूँ। तो इसके अंदर क्या है कि यहाँ पे telegram group को ज्वाइन कर लें, और साथ ही साथ अगर आपको pdf भी चाहिए तो आप telegram group के अंदर भी आ सकते हैं। तो दोनों ही प्लेसेस में मैं आपको जो पूरी pdf डालता हूँ। तो that's it and thanks for watching.